Hello everyone, welcome back to my channel legal perse. Guys, I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ इंडियन पीनल कोड। इससे पहले हमने डील किया है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को। आज भी वही सेम पैटर्न फॉलो होगा। सबसे पहले हम फॉरएवर रीसेंट Landmark Judgments की बात करेंगे, उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में जो जो केसेस आए थे उसे डिस्कस करेंगे, एंड फिर, uh, Landmark Judgment ऑफ 2022 कुछ दो तीन चार बात करेंगे, दो तीन चार केसेस की बात करेंगे। ओके, सो अगर आपको ये सारी चीज एक जगह चाहिए तो गाइस इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। एंड ऑल्सो इस वीडियो के एंड में एक मिनी सरप्राइज भी है आप लोगों के लिए, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है पिछले वीडियो की, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की, उसे मिस मत करिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Okay guys, so let us start landmark judgments on Indian Penal Code. सबसे पहला केस हमारा है Subramanian Swamy versus Union of India. ये एक डिफेमेशन का केस है गाइस, रीसेंट केस है, तो इसके बारे में हम, हमें जानना इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसे एक बार पढ़ लीजिएगा। मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड भी किया है। अगर मैं एक एक सब समझाने लगूंगी तो ये वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी और हमें इसे लंबा नहीं बनाना है, हमें स्मार्ट स्टडी करनी है और कम समय में ज्यादा चीजों को कवर करना है, ठीक है। तो इस केस का नाम आप डिफेमेशन केस से याद रख सकते हैं। ओके, इसके बाद चलते हैं आगे गाइस। इसके बाद मेंस रिया केसेस। मैंने क्या किया है कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनसे रिलेटेड केसेस को आप लोगों के लिए एक जगह करके लाई हूं कि इस पीडीएफ से रीड करने में, बाद में रिवाइज करने में आप लोगों के लिए इजी हो, ठीक है। तो ब्रेंट वर्सेस वुडी एक बहुत फेमस केस है मेंस रिया का। इसके बाद है शेराज वर्सेस डी रडजन। जो लोग एलबी अच्छे से पढ़े हैं, आ, हर दिन क्लास गए हैं लॉ स्कूल में, ये सारे केस उन लोगों के लिए बहुत ही फेमिलियर होगा क्योंकि वहां पे स्टार्ट ही इन सारे केसेस से किया जाता है, ठीक है। State of Maharashtra versus M H George 1964 का ये केस है। फिर Prabhat Kumar Singh versus state of Bihar, guys ये 2021 का रीसेंट केस है, सो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। मेंसरिया के एब्सेंस की बात की गई थी इस केस में, मेडिकल नेग्लिजेंस का ये एक केस था। इसके बाद मिस्टेक ऑफ फैक्ट सेक्शन 76 एंड 79, इसका दो इंपॉर्टेंट केस है guys, the state of Orissa versus Ram Bahadur Thapa 1960 and the state of Orissa versus Bhagaban Barik 1987। तो मैं आप लोगों को एक चीज बता देती हूँ गाइज कि ये जो, अ, मिस्टेक ऑफ फैक्ट है 76, 79, ये सब जनरल डिफेंस का पार्ट है। अगर आपने मेरी आईपीसी की सीरीज नहीं देखी है जिससे कि मैंने इस चैनल को स्टार्ट किया था, तो आप प्लीज देखिएगा। क्यों? क्योंकि All India Bar Examination में आपको हेल्प करेगी, क्योंकि वहां पे सेक्शन रिलेटेड है एंड वेरी इजीली मैंने इन सारी चीजों को डील किया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। इसके बाद एक्सीडेंट सेक्शन 80, उसका बहुत फेमस केस है टुंडा वर्सेस स्टेट का, आप सभी जानते होंगे।
उसके बाद जागेश्वर वर्सेस एम्परर, ये भी इसी का केस है, एक्सीडेंट का, जो सेक्शन 80 में है। फिर एक्ट ऑफ नेसेसिटी सेक्शन 81 में बात करता है, and R versus Dudley and Stephens, बहुत इंपॉर्टेंट 1884 का केस है, इसे बोट केस भी कहा जाता है, ठीक है। इंसेनिटी सेक्शन 84, जिसमें कि हम ये पाँच केस बहुत इंपॉर्टेंट है, R versus Daniel, Queen Empress versus K N Shah, Lakshmi versus state, and ये जो फिफ्थ वाला है guys, M'Naghten rules determines insanity as defence, ये रूल बहुत बार एग्जाम में आता है, तो इसे मत मिस करिएगा। फिर है सेक्शन 86 जो ड्रंकनेस की बात करता है। ओके गाइस, ड्रंकनेस दो तरह का होता है, वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर Shrikant Anand Rao Bhosle versus state of Maharashtra, Rex versus Makin, director of public prosecution versus Beard, ये सारे केसेस इंपॉर्टेंट है। मैंने सिर्फ केस का नाम आप लोगों के लिए इसलिए इसलिए लेके आया है कि All India Bar Examination में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। Tukaram versus state of Maharashtra बहुत इंपॉर्टेंट केस है ये 1979 का, ठीक है। इसके बाद चलते हैं Bachan Singh versus state of Punjab. Oh my god, this case is my favourite case, ठीक है। रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में ही आपको डेथ सेंटेंस दिया जाएगा, इस केस में ये डिसाइड हुआ था। Constitutionality of section 302 of the IPC की बात की गई थी इसमें। Bachan Singh versus state of Punjab बहुत सारे एग्जाम्स में ये पूछा जाता है। एसिड अटैक का क्या केस था? Lakshmi versus union of India, इस पे एक मूवी भी आई थी जिसमें हमारी दीपिका जी हीरोइन थी। इसके बाद K M Nanavati versus state of Maharashtra 1959 का केस है गाइज, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है। रेग वर्सेस गोविंदा, ये केस तो मिस ही मत करना। सेक्शन 299 एंड 300 ऑफ द IPC, जो कि कल्पेबल होमोसाइड और मर्डर के बारे में है, उनके डिफरेंस को ये केस बताता है, इसलिए ये फेमस है। इसके बाद है मोहम्मद अहमद खान वर्सेस शाह बानो बेगम, आ गई शाह बानो बेगम, 1985 का केस है, ट्रिपल तलाक का, सबको पता है, सेक्शन 125, ठीक है। Sarla Mudgal versus union of India, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट केस है, 494 ऑफ द IPC, क्या है कमेंट सेक्शन में बताओ। जेसिका मर्डर केस 2006 का है, आ, इस पे एक मूवी भी आई है, आरुषि तलवार पे भी आई, 2008 का है। D K Basu Ashok K Johri versus state of Bengal 1997 का केस है, जिसे हम पॉपुलरली डी के बासु केस भी कहते हैं, ठीक है। ये इसमें अरेस्ट की जो प्रोसीजर है, क्या गाइडलाइंस फॉलो होनी चाहिए उसके बारे में है, ठीक है।
फिर है Joseph versus Shine, Joseph Shine versus Union of India, ये अडल्ट्री का एक केस था, रिसेंट है, 2018 का केस है। अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लेते हैं गाइस। आप लोग देख के शॉक्ड हो जाओगे कि IPC में सिर्फ 2 से 3 केस पूछे गए हैं, कुछ कुछ में तो केस पूछे ही नहीं गए हैं। तो इससे हम एक चीज आपको बता सकते हैं कि IPC में सेक्शंस डायरेक्टली पूछे जाते हैं और सेकेंडली एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं, सेक्शन बेस्ड और एग्जाम्पल बेस्ड, ठीक है। तो इस पे ज्यादा फोकस करिएगा। तो सबसे पहला है Rupa Bajaj versus KPS Gill is a famous case. Supreme Court ने डिसाइड किया था outrage the modesty of women. इसके बाद देखिए डिस्टिंक्शन सेक्शन 299 एंड 300, अभी मैंने आपको बताया रेग वर्सेस गोविंदा, ये केस आया है। In which of the following case the offence of sedition was in issue, तो ये चारों केस में है, all of the above. The famous pronouncement of Delhi High Court regarding constitutional validity of section 377 IPC, तो ये है सुरेश कौशल वर्सेस नाज फाउंडेशन, ठीक है गाइस। तो आप एक चीज ध्यान रखिएगा, मैं ये चीज आप लोगों के लिए लेके आई यही दिखाने के लिए कि देखिए केसेस कितने कम आए हैं, तो इससे ये चीज क्लियर है कि डायरेक्ट सेक्शन बेस पूछता है। IPC के क्वेश्चन आप देखना पिछले सारे पेपर्स में डायरेक्ट पूछता है, 299 में क्या है, 300 में क्या है, रेप का सेक्शन क्या है, डिफेमेशन कहाँ दिया है, अडल्ट्री कहाँ दी गई है, ठीक है। तो बेयर एक्ट की कमांड होनी चाहिए, ओके। तो लास्टली आप देख लेते हैं Landmark Judgment ऑफ 2022 महादेव वर्सेस बीएसएफ, ये हमारा सबसे पहला है जो सेक्शन 100 of the Indian Penal Code की बात करता है, ठीक है, बॉडी को जो right of private defence of body है उसकी बात करता है, ठीक है। फिर है S G Vombatkere versus Union of India, ये 124 ए यानी कि सिडिशन लॉ को होल्ड करने की इस चीज में बात की गई थी, keeping on sedition law on hold, इस केस में ये भी इंपॉर्टेंट है। मौनी, Monirul Molla versus State of West Bengal, पता नहीं ये लोग कैसा कैसा नाम रख देते हैं, ओके। सो सेक्शन 53 ऑफ IPC की बात की गई थी, ये केस उससे रिलेटेड है कि, um, that a sentence of life imprisonment till death without any scope of remission can only be passed in rape cases, सिर्फ और सिर्फ रेप केसेस में, ठीक है गाइस। तो ये थे हमारे आज के 3 Landmark जजमेंट्स ऑफ 2022 जो कि इंपॉर्टेंट है। प्लस जो, अ, फॉर एवर रिसेंट जजमेंट्स थे वो इतने ही नहीं है, इससे भी बहुत सारे हैं। ये तो मैंने आप लोगों के लिए कुछ लेके आई हूँ जो एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। अगर आपको इससे भी ज्यादा पढ़ना है तो इट्स योर चॉइस, आप पढ़ सकते हो। मैं यही सजेस्ट करूंगी कि एक स्मार्ट स्टडी की, कीजिए। एंड IPC के अगर पिछले 10 साल के पेपर को देखा जाए तो उसमें केस रिलेटेड क्वेश्चन कम थे।
तो दिमाग लगाइए कि केस रिलेटेड क्वेश्चन अगर कम आ रहे हैं तो क्वेश्चन किससे आ रहे हैं? तो सेक्शन से आ रहे हैं डायरेक्ट और इलस्ट्रेशन से डायरेक्ट आ रहे हैं, ठीक है? तो उन पे हमें ज़्यादा फोकस करना है इन केस ऑफ़ IPC. बाकी कॉन्स्टिट्यूशन में कितने सारे केसेस आए थे वो तो हमने देख ही लिए, ठीक है? तो गाइज यही थी सारी चीज़ें IPC से रिलेटेड। हमने कॉन्स्टिट्यूशन कर लिया, IPC कर लिया, अब नेक्स्ट क्या है वो जल्दी आपको पता चलेगा। एंड गाइज जो मैं मिनी सरप्राइज की बात कर रही थी वो ये है कि जो हमारा फोर मार्क्स का क्वेश्चन आता है प्रोफेशनल एथिक्स पे, तो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि इसकी कोई बेयर एक्ट है, ये कहाँ से पढ़े या ये सारी चीज़ें। तो मैं आपको बता दूं ये advocate एक्ट जो है उसकी बेयर एक्ट होती है और उससे ये चार पांच क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। तो ये हमारे लिए ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि हम एक एग्जाम दे रहे हैं, वकील हैं भाई, advocate हैं, तो ये एग्जाम उसी के लिए तो होता है, तो ये तो इम्पोर्टेंट है, इसे जानना इम्पोर्टेंट है। तो मैं ये प्लान कर रही हूँ कि अगर आप लोगों में से number of people, number of candidates ये चाहते हैं कि मैं इस पे एक सेशन रखूं जिसमें मैं आप लोग को बताऊं, बहुत छोटी बेयर एक्ट है, thirty two thirty five sections हैं I guess, उसमें से भी दस या पंद्रह बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उन्हीं से क्वेश्चन बनता है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पे एक सेशन लूं तो कमेंट सेक्शन में आप बताइए, उस हिसाब से हम इसे करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। एंड ये देख सकते हो, चैनल पे न्यू हो तो subscribe, like and share legal perse, और फॉलो कर सकते हैं फॉर मोर अपडेट्स इंस्टाग्राम पे, Telegram पे, लिंक कहाँ है, बायो में है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम आप जाइए अपना पढ़ाई कीजिए, मैं भी चलती हूँ, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।